RPSC 1st grade के 45 टेस्ट पेपर अब तक अपन लगा चुके हैं। आपका पेपर फर्स्ट में जो आपको 75 क्वेश्चन आंसर पूछे जाएंगे, हर एक टेस्ट पेपर में अपन ने 75 क्वेश्चन आंसर हैं वो कवर किए हैं। तो इस तरीके से आपको काफ़ी क्वेश्चन है वो मैं प्रोवाइड करवा चुका हूँ। आज के इस वीडियो में अपन RPSC 1st grade का जो टेस्ट पेपर नंबर 46 है, 46 नंबर का जो टेस्ट पेपर है उसके बारे में अपन बात करेंगे। पहले के जो 45 टेस्ट पेपर हैं उसके वो आपने नहीं देखे हैं तो उसके लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखी है। ये टेस्ट पेपर खत्म होने के बाद में आप उन टेस्ट पेपर के बारे में अध्ययन कर सकते हैं। देखिए आज का टेस्ट पेपर अपन शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, केसरौली का जो दुर्ग है वो राजस्थान के कौन से जिले के अंतर्गत स्थित है? तो केसरौली का दुर्ग है वो राजस्थान का जो अलवर जिला है उसके अंतर्गत स्थित है। इतिहासकार इस दुर्ग का संबंध है वो महाभारत कालीन मत्स्य जनपद से जोड़ते हैं। तो केसरौली का दुर्ग है वो राजस्थान का अलवर डिस्ट्रिक्ट है, अलवर जिला है, वहाँ पर स्थित है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से साहित्यकार गुहिल वंश की उत्पत्ति ब्राह्मण वंश से मानते हैं? तो देखिए डॉक्टर डी आर जो भंडारकर हैं इतिहासकार, वो गुहिल वंश की उत्पत्ति है वो ब्राह्मण वंश से मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, अरब यात्रियों ने गुर्जर प्रतिहारों को क्या कहा? तो अरब यात्रियों ने गुर्जर प्रतिहारों को जुर्ज कहकर पुकारा है, इसलिए जुर्ज क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है, निम्न में से किस ताम्रपत्र में महाराणा कुंभा के द्वारा चंद्र पर्व के समय भूमिदान का आदेश है? तो करेड़ा का ताम्रपत्र में इसका उल्लेख मिलता है, इसलिए करेड़ा का ताम्रपत्र क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है, पुरातात्विक स्थल जो बेराट है जयपुर में, राजस्थान में कहाँ पर स्थित है? देखिए मैंने आपको बताया बेराट है वो कहाँ पर स्थित है, जयपुर में स्थित है। बेराट का जो भाब्रू शिलालेख है आप काफ़ी फेमस रहा है, आपको पता भी होगा इसके बारे में। नेक्स्ट आपको दे रखा है, पाकिस्तान में कोट दोजी नामक ये स्थान है उसके ऊपर प्राप्त जो पुरातात्विक अवशेष हैं राज्य की किस सभ्यता के अवशेषों के साम्यता ये रखते हैं? तो ये कालीबंगा सभ्यता के समकालीन ये रखते हैं, कालीबंगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखा है, महाराणा कुंभा के संगीत गुरु कौन थे? तो महाराणा कुंभा के संगीत गुरु है वो श्री सारंग व्यास थे, इसलिए ऑप्शन जो फर्स्ट है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है, खातौली का युद्ध है वो किन के मध्य हुआ था? तो खातौली का युद्ध है वो महाराणा सांगा और इब्राहिम लोदी के मध्य लड़ा गया था, इसलिए ऑप्शन आपको जो थर्ड दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ये पुरातात्विक अवशेष हैं ये कौन से स्थान पर मिले हैं, इस तरीके से आपको ये सुमेलित करने वाले क्वेश्चन में से दे रखा है। देखिए इसका राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ। विश्व का प्राचीन प्राचीनतम जो जूता है, तो विश्व का प्राचीनतम जूता कहाँ पर मिला है? कालीबंगा के अंतर्गत। तो ये कालीबंगा इसका राइट आंसर होगा। कालीबंगा सभ्यता कहाँ पर है? हनुमानगढ़ से संबंधित है। उसके बाद में देखिए नेक्स्ट आपको दे रखा है धोकनी वाली धमन पट्टी, तो ये कहाँ पर है? सुनारी झुंझुनू में।
नेक्स्ट है स्फटिक एवं बिल्लोर के टुकड़े, तो ये डीडवाना नागौर, और लोहे का सामान है वो रेड टोंक से प्राप्त हुआ ही है। तो देखिए आपको जो ऑप्शन दे रखे हैं इनमें चार तीन दो एक, ये आपको कौन से ऑप्शन में दे रखा है? चार तीन दो एक आपको थर्ड ऑप्शन में दे रखा है, इसलिए ऑप्शन जो आपका थर्ड है वो क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दे रखा है सिंधु घाटी सभ्यता की खोज का श्रेय किसे दिया जाता है? तो राय बहादुर दयाराम साहनी है, इनको सिंधु घाटी सभ्यता की खोज का श्रेय दिया जाता है। नेक्स्ट है वृहद स्नानागार, पुरोहित आवास और अन्नागार निम्न में से कौन सी सभ्यता से प्राप्त हुए हैं? तो देखिए मोहनजोदड़ो से ये प्राप्त हुए हैं। राजस्थान की जो प्राचीनतम सभ्यताएं हैं, राजस्थान की हिस्ट्री से रिलेटेड मैंने Unacademy के ऊपर अलग से कोर्स शुरू कर रखा है, जिसके रेगुलर वीडियो आपको प्रोवाइड होते हैं। उसकी लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो वहाँ पर आप मुझे Unacademy पर ज़रूर फॉलो कर लें अगर आप राजस्थान हिस्ट्री पढ़ना चाहते हैं तो। तो मोहनजोदड़ो क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए किस वेद में सिर पर बांधने वाली पगड़ी उतनीय का उल्लेख है? तो देखिए इसका उल्लेख है वो ऋग्वेद के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट देखा है निम्न में से उदारवादी नेता हैं, तो उदारवादी नेता इनमें से देखिए दादा भाई नौरोजी भी उदारवादी नेता हैं, रास बिहारी घोष भी हैं और फिरोज शाह मेहता भी हैं, इसलिए उपरोक्त सभी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए निम्न में से उग्रवाद के उदय का कारण कौन सा नहीं था वो आपको बताना है। तो देखिए कलकत्ता में प्लेग फैलने पर अंग्रेजी सरकार की उदासीनता ये उग्रवाद का कारण नहीं था, इसलिए ऑप्शन जो आपको सेकंड दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है खिलाफत आंदोलन का आरंभ कब हुआ था? तो देखिए खिलाफत आंदोलन है उसका प्रारंभ कब माना जाता है? अगस्त 1920 में। तो अगस्त 1920 में खिलाफत आंदोलन है वो शुरू हुआ था। ऑप्शन फर्स्ट इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है लंदन में आयोजित द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भारतीय महिलाओं के प्रतिनिधि के रूप में किसने भाग लिया था? तो सरोजिनी नायडू ने इसके अंतर्गत द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भारतीय महिलाओं के प्रतिनिधि के रूप में भाग लिया था। ऑप्शन जो आपको फर्स्ट दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए पृष्ठ तनाव को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है? तो संदूषण, विलय, अपमार्जक सभी पृष्ठ तनाव को भी प्रभावित करते हैं, इसलिए उपरोक्त सभी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए निर्देश बिंदु से समय के साथ में वस्तु की स्थिति में परिवर्तन को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको गति के नाम से जानते हैं। ऑप्शन जो आपको फर्स्ट दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए निम्न में से दूरी की इकाई है, तो दूरी की इकाई कौन सी है? प्रकाश वर्ष होती है, वो क्या होती है? दूरी की इकाई होती है, इसलिए खगोलीय दूरी होती है उनको मापने के लिए इस इकाई का प्रयोग किया जाता है। प्रकाश वर्ष क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है निम्न में से संगत युग्म कौन सा है? तो देखिए कार्य की डेफिनेशन दे रखी है, किसी वस्तु पर किया गया कार्य क्या होता है, बल और बल की दिशा में जो विस्थापन होता है उसी के गुणनफल को क्या कहते हैं, कार्य कहते हैं। यानी कि W is equal to F और F की दिशा में ही जो विस्थापन होता है उसी को किस नाम से जानते हैं, कार्य के नाम से जाना जाता है। उसी तरीके से ऊर्जा होती है, वो कार्य करने की क्षमता को किस नाम से जानते हैं, ऊर्जा के नाम से जानते हैं। और शक्ति होती है किसी यंत्र के द्वारा कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। तो तीनों डेफिनेशन आपको सही दे रखी है, इसलिए ऑप्शन जो आपको फोर्थ दे रखा है सभी युग्म संगत है, ये क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दे रखा है कुष्ठ रोग किस जीवाणु के कारण होता है? तो देखिए कुष्ठ कुष्ठ जो रोग है वो माइकोबैक्टीरियम लेप्री जीवाणु के कारण होता है, इसलिए ऑप्शन जो आपको फोर्थ दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है एड्स किस कारण जनित रोग है? तो एड्स जो होता है वो जीवाणु के कारण होता है, इसलिए जीवाणु क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर के जो संपूर्ण क्रांति का आह्वान करने वाले नेता कौन थे? तो जयप्रकाश नारायण है, वो इस क्रांति का आह्वान करने वाले नेता थे। नेक्स्ट दे रखा है आम आदमी पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? तो ये शायद आप सभी को पता होगा, झाड़ू क्या है आम आम आदमी पार्टी का चुनाव चिन्ह है। नेक्स्ट आपको दे रखा है भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी जिसको सीपीआई के नाम से जानते हैं उसका गठन कब हुआ था? तो देखिए 25 दिसंबर 1925 को भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का गठन हुआ था। नेक्स्ट है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? ए ओ ह्यूम थे। ए ओ ह्यूम इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है न्यायालय के द्वारा जारी की जाने वाली रिटें कौन सी हैं? तो बंदी प्रत्यक्षीकरण है वो न्यायालय के द्वारा ही जारी की जाती है। परमादेश रिट है और जो प्रतिषेध रिट है सभी क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है राजस्थान की स्थलीय सीमा है उसकी लंबाई कितनी है? तो 5920 किलोमीटर टोटल क्या है भारतीय स्थलीय सीमा की लंबाई है। देखिए राजस्थान की जो जियोग्राफी है उससे रिलेटेड मैंने आपको जो वीडियो प्रोवाइड करवाए हैं उसमें आप देख लेना, कंप्लीट मैंने आपको बताया है अलग अलग कौन कौन से जिले की कौन कौन से क्षेत्र की कितनी कितनी लंबाई है। Unacademy के ऊपर भी मैंने राजस्थान जियोग्राफी का लेसन है वो आपको काफ़ी अच्छे तरीके से समझाया है, तो उस पर भी आप देख सकते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है राजस्थान की सबसे कम लंबी अंतर्राज्यीय सीमा किस राज्य से लगती है? देखिए कौन से राज्य से लगती है? पंजाब से लगती है। पंजाब से 89 किलोमीटर की लगती है केवल, इसलिए पंजाब क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है राजस्थान की उत्तर पश्चिमी मरुस्थलीय भाग की उपज है। तो उत्तर पश्चिमी जो मरुस्थलीय भाग है उसमें बाजरा, मोठ और ग्वार तीनों फसलें ही बहुतायत मात्रा में होती हैं, इसलिए उपरोक्त सभी क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है राजस्थान की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत राज्य के मध्यवर्ती जो अरावली प्रदेश है उसके अंतर्गत निवास करती है? तो कुल जनसंख्या का 10% मध्यवर्ती अरावली प्रदेश के अंतर्गत निवास करती है। ऑप्शन जो फर्स्ट है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है राज्य की सर्वाधिक ऊंची चोटी जो गुरु शिखर है वो कहाँ ऊपर स्थित है? तो सिरोही के माउंट आबू के अंतर्गत गुरु शिखर जो चोटी है वो स्थित है, 1722 मीटर इसकी ऊंचाई है। नेक्स्ट आपको दे रखा है राजस्थान के किस जिले के द्वारा प्रस्तावित जो मॉडल केंद्र सरकार की स्वच्छ भारत मुहिम के तहत पूरे देश में लागू होगा? तो सीकर जिले के अंतर्गत ये होगा। ऑप्शन जो आपको सेकंड दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान के किस जिले में विश्व की सबसे बड़ी शिव प्रतिमा का निर्माण किया जा रहा है? तो ये उदयपुर जिले के अंतर्गत किया जा रहा है। तीन सौ इक्यावन फीट ऊंची ये प्रतिमा है और इस नाथ द्वारा उदयपुर में इसका निर्माण है वो किया जा रहा है। नेक्स्ट है, राजस्थान का पहला रोटी बैंक कहाँ खोला जाएगा? तो देखिए डूंगरपुर जिले में राजस्थान का पहला रोटी बैंक है वो खोला जाएगा। नेक्स्ट है, एनसीआरबी दिल्ली की अगस्त 2018 की एक रिपोर्ट जारी की, उसके अनुसार 2019, 2015, 2016 में दर्ज मामलों के आधार पर महिला अत्याचारों के मामले में राजस्थान है वो भारत देश के अंतर्गत कौन से स्थान के ऊपर है? तो राजस्थान भारत में चौथे स्थान के ऊपर इस मामले में है। नेक्स्ट आपको दे रखा है, अठारहवें एशियाई खेलों में पुरुषों की 800 मीटर व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले भारतीय एथलीट का नाम क्या है? तो मंजीत सिंह क्या है, भारतीय वो एथलीट हैं जिन्होंने 18वें एशियाई खेलों में पुरुषों की 800 मीटर व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। जेसन जॉनथन ने स्पर्धा के ऊपर कौन सा पदक जीता है? रजत पदक जीता है। नेक्स्ट आपको दे रखा है, हाल ही में देश का पहला ग्रीन पुलिस स्टेशन हरिण पुलिस स्टेशन किस राज्य में स्थित है? तो देखिए कौन से राज्य में, ये गुजरात राज्य में स्थित है। नेक्स्ट आपको दे रखा है, संयुक्त राष्ट्र संघ के पूर्व महासचिव तथा नोबेल पुरस्कार से सम्मानित अफ्रीका के कोफी अन्नान का निधन कब हुआ? तो देखिए इनका निधन वो 18 अगस्त 2018 को हुआ है। करंट अफेयर्स से रिलेटेड क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट आपको दे रखा है, अगस्त 2018 में किस राज्य सरकार ने प्रत्येक शहीद के माता-पिता को पाँच हजार रुपये मासिक पेंशन देने की घोषणा की है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कौन से राज्य सरकार ने की है? मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा शहीद के माता-पिता को पाँच हजार रुपये पेंशन देने की, मासिक पेंशन देने की जो योजना है वो मध्य प्रदेश राज्य के द्वारा अगस्त 2018 में ये लागू की गई है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, अगस्त 2018 में जस्टिस गीता मित्तल ने किस राज्य की प्रथम महिला न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? तो देखिए जम्मू कश्मीर राज्य की महिला न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है, प्रथम महिला न्यायाधीश के रूप में गीता मित्तल। नेक्स्ट दे रखा है, अठारहवें एशियाई खेलों में भारतीय दल के ध्वजवाहक कौन थे? तो देखिए ध्वजवाहक कौन थे? ये नीरज चोपड़ा थे। ऑप्शन जो आपको फर्स्ट दे रखा है वही क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, चौबीसवां राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो देखिए ये किसको प्रदान किया? गोपाल कृष्ण गांधी को ये प्रदान किया गया है, चौबीसवां राष्ट्रीय गांधी ये सद्भावना पुरस्कार। नेक्स्ट है, राजस्थान का एकमात्र शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय जो माध्यमिक शिक्षा के अधीन आता है वो कौन से जिले के अंतर्गत स्थित है? तो राजस्थान का जो जोधपुर जिला है उसके अंतर्गत ये एकमात्र शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय है जो कि माध्यमिक शिक्षा के अधीन आता है।
नेक्स्ट देखिए, Rajasthan state open school Jaipur की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना 21 मार्च 2005 को की गई थी। नेक्स्ट आपको देखा है, निम्न में से कौन सी संस्था राजस्थान माध्यमिक शिक्षा विभाग की स्वायत्तशासी संस्था नहीं है? तो देखिए इनमें से जो निदेशालय माध्यमिक शिक्षा बीकानेर है वो राजस्थान माध्यमिक शिक्षा विभाग की स्वायत्तशासी संस्था नहीं है, इसलिए ऑप्शन जो आपका सेकंड दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, शिक्षक इतिहास का वास्तविक निर्माता होता है, ये जो कथन है वो कौन से विद्वान के द्वारा दिया गया है? तो एस जी वेल्स के द्वारा ये कहा गया था कि शिक्षक है वो इतिहास का वास्तविक निर्माता होता है। नेक्स्ट आपको देखा है, वर्तमान में राजस्थान में सर्वाधिक जिलों वाला शैक्षिक संभाग कौन सा है? तो उदयपुर संभाग है वर्तमान में राजस्थान में सर्वाधिक जिलों वाला। नेक्स्ट आपको दे रखा है, स्कूल मानचित्रण की शुरुआत कब और कहाँ हुई थी? तो इसकी शुरुआत फ्रांस के अंतर्गत 1963 के अंतर्गत हुई थी, इसलिए ऑप्शन जो फर्स्ट होगा वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको सुमेलित करने वाले क्वेश्चन में से दे रखा है, एक तरफ आपको ये चिन्ह दे रखे हैं और दूसरी तरफ आपको विवरण दे रखा है और नीचे दिए गए कोट के आधार पर आपको चयन करके बताना है। तो देखिए इसके अंतर्गत आएगा ये जो क्रॉस वाला चिन्ह आपको दे रखा है ये आएगा प्राथमिक विद्यालय के लिए। उसके बाद में नेक्स्ट आपको त्रिभुज वाला चिन्ह दे रखा है, ये आएगा माध्यमिक विद्यालय के लिए। उसके बाद में दे रखा है ये चिन्ह, तो ये उच्च माध्यमिक विद्यालय के आता है और ये लास्ट का चिन्ह है वो कुआं, बावड़ी, टांका या फिर टंकी के लिए आता है। तो देखिए तीन चार एक दो ये आपको कौन से ऑप्शन में दे रखा है? तीन चार एक दो आपको चौथे ऑप्शन में दे रखा है, इसलिए ये क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, राजस्थान राज्य के सभी विद्यालयों में विद्यालय नियोजन प्रणाली कब से अनिवार्य की गई थी? तो देखिए उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में अनिवार्य कर दिया गया था। ऑप्शन जो आपको थर्ड दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान जो रमसा है उसका आरंभ कब हुआ था? तो इसका आरंभ मार्च 2009 के अंतर्गत हुआ था। ऑप्शन जो आपको फर्स्ट दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, यूनिसेफ के वित्तीय सहयोग तथा एन यू ई पी ए के माध्यम से डी I S F योजना कब से संचालित की जा रही है? तो ये उन्नीस सौ पचानवे से संचालित की जा रही है। नेक्स्ट है, निम्न में से राष्ट्रीय शैक्षिक योजना एवं प्रशासन विद्यालय जो न्यूपा है उसका विभाग कौन सा है? तो देखिए इसका विभाग है वो शैक्षिक योजना विभाग, शैक्षिक वित्त विभाग, संकेतित शिक्षा विभाग, सभी विभाग है वो एन यू पी ई एस से ही संबंधित है, इसलिए उपरोक्त सभी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको देखा है, लोक जुम्बिश परियोजना सर्व शिक्षा में विलय कब किया गया था? तो देखिए इसका विलय हुआ था तीस जून दो हज़ार चार को, इसलिए ऑप्शन जो सेकंड दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, निम्न में से शैक्षिक प्रबंधन का उद्देश्य कौन सा है? तो देखिए, संसाधनों का अधिकतम उपयोग करना, भौतिक और मानवीय संसाधनों में समन्वय, शिक्षकों को व्यावसायिक वृद्धि हेतु अवसर उपलब्ध कराना, उपरोक्त सभी। सभी क्या है, शैक्षिक प्रबंधन के उद्देश्य हैं, इसलिए ऑप्शन जो फोर्थ आपको दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ए बी और सी का भाई है, डी सी की माँ है, ई ए का पिता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन है वो सत्य नहीं माना जा सकता? तो कौन सा कथन है वो सत्य नहीं माना जा सकता, ये आपको बताना है। तो देखिए इनमें से इसका जो राइट आंसर होगा वो आपको बता देता हूँ। बी है वो ई का पुत्र है, ये कथन सत्य नहीं माना जा सकता। ये आप खुद सोल्व कर लेना, वरना देखिए नीचे आरेख भी दिया गया है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन आपको दे रखा है, खुद से सोल्व आप कर सकते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, निम्नलिखित आरेख उन विद्यार्थियों को दर्शाता है जो तीन विषय पढ़ते हैं। पांच से चिन्हित क्षेत्र उन विद्यार्थियों को दर्शाता है जो पढ़ते हैं, तो वो क्या पढ़ते हैं वो आपको बताना है। तो देखिए इसमें आपको नीचे ऑप्शन दे रखे हैं, सभी तीन विषय, केवल एक विषय, केवल दो विषय। तो देखिए पांच किसको दर्शाता है, इसमें सभी तीनों विषय को दर्शाता है। और क्यों दर्शाता है, शायद आपको ये डायग्राम देख के पता ही चल गया होगा, क्योंकि पांच है वो हर एक सर्किल के अंतर्गत काउंट हो रहा है, इसलिए पांच होगा वो इसका राइट आंसर होगा, सभी तीन विषय। नेक्स्ट देखिए आपको दे रखा है पी क्यू आर और एस है वो कैरम खेल रहे हैं। आपको पता होगा कि कैरम खेलते हैं वो इस तरीके से बैठते हैं। पी आर एस और क्यू आपस में जोड़ीदार हैं, यानी पी और आर और एस और क्यू वो आपस में क्या है, जोड़ीदार हैं। एस है वो आर की दाईं ओर है, यानी आपको बस इनका सीक्वेंस जताना है कि मतलब वो कौन सा किस तरीके से बैठा है। जिसका मुंह है क्या पश्चिम की ओर है, तो बताइए कि एस का मुंह है वो किस दिशा की ओर है। तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन आपको दे रखा है, सोल्व करेंगे आराम से सोल्व हो जाएगा। इसका मुंह कौन सी दिशा में आएगा, दक्षिण दिशा में इसका मुंह आएगा, ये इसका राइट आंसर होगा। और अगर आपसे सोल्व नहीं होता है तो देखिए नीचे आपको ये डायरेक्शन दे रखी है, खुद से सोल्व करने की कोशिश करना पहले आप, हो जाता है तो ठीक है, वरना उसके बाद में इसे देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है पी क्यू आर और एस कैरम खेल रहे हैं, बताइए कि क्यू का मुँह है किस दिशा में है, यह जानने के लिए कि अगली कौन सी जानकारी आवश्यक है। तो यानी क्यू का मुंह है वो कौन सी दिशा में है, ये जानने के लिए इन दोनों में से कौन सी जानकारी है वो आवश्यक है, ये आपको बतानी है। तो देखिए आई पी आर और एस, इनमें से एस और क्यू है वो जोड़ीदार हैं, तो ये तो ज़रूरी है कैरम में आमने सामने बैठे हैं या नहीं बैठे हैं, जोड़ीदार होगा तभी तो पता चलेगा। दूसरी आपको दे रखा है ये एस आर के दाईं ओर है जो पश्चिम की ओर मुख करके बैठा है, यानी कि दोनों जानकारी है वो इसके अंतर्गत जरूरी होगी। तो आपको ऑप्शन जो दे रखे हैं इनमें से देखिए फर्स्ट एंड सेकंड दोनों, ये क्या होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है वर्गीकरण का उद्देश्य है, तो वर्गीकरण का उद्देश्य क्या होता है, सरल एवं संक्षिप्त करना, तुलना में सहायता करना, तर्कपूर्ण व्यवस्था करना, उपरोक्त सभी क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है त्रिविमा चित्र है, तो त्रिविमा चित्र कौन सा, देखिए बेलन चित्र, घन चित्र, ग्लोब चित्र, उपरोक्त सभी क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है आदर्श माध्य का गुण है, तो आदर्श माध्य का गुण सुगम आकलन, सुनिश्चित व स्पष्ट परिभाषा, निरपेक्षता, सभी के यहाँ आदर्श माध्य के क्वालिटी है, इनके गुण हैं।
नेक्स्ट आपको x is equal to P बटा क्यू एक परिमेय संख्या इस प्रकार से दे रखी है कि नौ के गुणनफल दो की पावर m multiply पाँच की पावर n के रूप में नहीं है, जहां m n ऋणेतर पूर्णांक है, तब x का दशमलव प्रसार क्या होगा? तो देखिए x का दशमलव प्रसार होगा अशांत आवर्ती दशमलव प्रकार का होगा। ऑप्शन जो आपको सेकंड दे रखा है वो क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है f x equal to four x square minus two x square plus five x plus one में बहुपद की घात है। तो देखिए इसके अंतर्गत जो बहुपद की घात होगी वो कितनी होगी, तीन आएगा इसका राइट आंसर। ऑप्शन जो आपको फर्स्ट दे रखा है वही इसका आंसर आएगा। नेक्स्ट दे रखा है एक समीकरण x माइनस थ्री का whole square equal to three, इसके मूल कितने होंगे, यानी कौन कौन से इसके मूल होंगे वो आपको बताना है। तो देखिए three plus minus under root three ये क्या आएगा, इसका राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट दे रखा है चौदह सेंटीमीटर भुजा के घन में एक बड़े से बड़ा शंकु काटा जाता है, शंकु का आयतन आपको बताना है। तो देखिए जब आप इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे तो देखिए इसका राइट आंसर कौन सा आएगा, सात सौ अट्ठारह पॉइंट सिक्स सिक्स सेंटीमीटर क्या आएगा, इसका राइट आंसर आएगा। शंकु से रिलेटेड दे रखा है, शंकु के आधार की त्रिज्या क्या होती है, आर होती है, इसकी ऊंचाई एच होती है। तो तिर्यक ऊंचाई, बड़े से बड़ा शंकु काटा जाता है, तिर्यक ऊंचाई का मान एल इक्वल टू क्या आएगा इसके अंतर्गत under root h square plus r square. शंकु का आयतन होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, शंकु का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है पाई आर एल और संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है pi r l plus pi r square. तो जब आप इसको सोल्व करेंगे तो सात सौ अठारह पॉइंट सिक्स सिक्स सेंटीमीटर क्या आएगा, इसका राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है एक घन का आयतन, एक घन का आयतन है वो सत्रह सौ अट्ठाईस घन सेंटीमीटर दे रखा है और इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। तो देखिए घन का आयतन क्या होता है आपको पता होगा, भुजा क्यूब होता है। भुजा क्यूब का मान आपको सत्रह सौ अट्ठाईस दे रखा है, जहाँ से ए क्यूब is equal to ये सत्रह सौ अट्ठाईस किसका क्यूब होता है, बारह का क्यूब होता है। तो क्यूब से क्यूब कैंसिल हो गया और ए इज इक्वल टू कितना आ गया, बारह आ गया, यानी ए का मान बारह आ गया। इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। तो देखिए इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है छः ए स्क्वायर, छः और बारह का क्यूब कितना होता है, एक सौ चौवालीस होता है। तो ये आठ सौ चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर किया जाएगा, इसका मान आ जाएगा आठ सौ चौंसठ सेंटीमीटर। आपको कौन से ऑप्शन में दे रखा है, फर्स्ट ऑप्शन में दे रखा है। नेक्स्ट आपको ये धातु के गोले की त्रिज्या दे रखी है चौदह सेंटीमीटर, इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है, यानी आर का मान आपको कितना दे रखा है, चौदह सेंटीमीटर दे रखा है। पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, इसका four I four pi r square होता है। तो फोर बाद में पाई की जगह बाईस बटा सात रख देना, बाद में चौदह मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। तो ये तो सात दूनी चौदह हो जाएगा और ये बाईस चौक अट्ठासी आ जाएगा, अट्ठासी मल्टीप्लाई ये अट्ठाईस आ जाएगा। तो जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये चौबीस चौंसठ क्या आएगा, इसका मान आएगा। ऑप्शन जो आपको थर्ड दे रखा है वो इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है चप्पल का विलोम शब्द है। तो देखिए चप्पल का विलोम शब्द क्या होता है, गंभीर होता है। गंभीर क्या आएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट दे रखा है जो प्रत्यय क्रिया के मूल धातु रूप के साथ जुड़कर संज्ञा और विशेषण का निर्माण करते हैं वे संज्ञा के प्रकार के प्रत्यय कहलाते हैं। तो तय प्रत्यय वो कहलाते हैं।
नेक्स्ट दे रखा है निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए। अनुशासन के बिना व्यक्ति अपने चरित्रों को खो देता है के रेखांकित अंशों में किस प्रकार की त्रुटि है। तो इसमें देखिए कौन से में त्रुटि है, अपने चरित्रों को खो देता है, चरित्रों नहीं आएगा यहाँ पर, क्या आएगा, चरित्र आएगा। ये सी भाग आपको जो दे रखा है इसके अंतर्गत क्या है, त्रुटि है, यानी कि मिस्टेक है। नेक्स्ट आपको दे रखा है it is five P M now I dash my work. तो देखिए I have finished my work क्या आएगा, इसका राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है wait for me Leela said to me. तो wait for me Leela said to me, जब आप इसको चेंज करोगे तो Leela asked me to wait for me, option जो आपको थर्ड दे रखा है वो इसका राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट है राइट द एंटोनिम, विलोम शब्द लिखना है आपको अट्रैक्शन। तो अट्रैक्शन का विलोम शब्द क्या होता है, रिपल्सन होता है। ऑप्शन जो आपको फोर्थ दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों 75 क्वेश्चन आंसर के बारे में अपने बात की है। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कीजिए ताकि सभी को अपने स्टडी में बेनिफिट मिल सके। यह सीरीज इसी तरीके से जारी रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के आइकन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको समय समय के ऊपर पहुँचते रहें।